एपिसोड की स्टार्ट में हम लोग देखते हैं कि वहाँ पे गुशन परफेक्शन के और वी डायनेस्टी के एक बंदे के बीच में लड़ाई होने वाली होती है, जिसमें वो बंदा कहता है कि अगर आप तुम यहाँ से बच के नहीं जाना चाहते तो मुझे मत कहना फिर। तो वहाँ पे अपना एक पावरफुल अटैक शुरुआत में कर देता है उसके ऊपर गुशन परफेक्शन के। तो वहाँ पे उसके उस अटैक को सिर्फ अपनी एक किक मारता है और उसे ख़त्म कर देता है। तो लोग सोचते हैं कि इसने सिर्फ एक किक मारी और ख़त्म कर दिया इतने पावरफुल अटैक को, जिस पे वो आदमी उस पर फिर से एक अटैक करता है, जिसे वो उसे फिर से बड़ी आसानी से उस अटैक को ख़त्म कर देता है। तो वो फिर उस पर कुछ और अटैक करता है वो आदमी वी डायनेस्टी वाला, तो वो उसके अटैकों को डोज करता है, फिर वहाँ पे वो खुद उस पर अटैक करता है एक। उसके बाद वो अपनी पावर से उसके उस अटैक को काट देता है और फिर वहाँ पे दूर जाके गिर जाता है। तो वो फिर वहाँ पे बहुत सारे अटैक करता है उस गुशन परफेक्शन वाले के ऊपर, जिस पे उसके ऊपर उसके अटैक का कुछ भी असर नहीं होता। तो फिर वहाँ पे गुशन परफेक्शन का वही आदमी अपनी एक उंगली उठाता है और अपनी सारी पावर को एक उंगली से उसके ऊपर करने लगता है। तो वो कहता है कि मैं तो गिव अप कर रहा हूँ। तो वो उसे कहता है कि अब कुछ नहीं रहा। तो वो अपनी सिर्फ एक उंगली की पावर से उसे वहाँ पे ख़त्म कर देता है और वो उस मैच से आउट हो जाता है। जिसके बाद हम देखते हैं कि जब वो नीचे पहुँचता है तो वो वहाँ पे यंग मास्टर लैंग के सामने जाके कहता है कि सिर्फ इतनी सी स्ट्रेंथ थी और मेरे सामने इतना कड़ के चल रहे थे, ये है तुम लोगों की पावर, जिसमें वो कह के जाता है और उसे गुस्सा आता है यंग मास्टर लैंग को, जिसपे वहाँ पे लोगों को देखते हैं वो कह रहे होते हैं कि आखिर इस की पावर कितनी है, ये आखिर कौन से रियल में है, यहाँ पे वो इसके यहाँ पे डिफेंस को ही नहीं तोड़ पाया, आखिर है कितनी इसकी पावर। और वो लोग हैरान होते हैं ये सब सोच के। और हम तभी वहाँ पे बाहर देखते हैं कि लॉर्ड लिंग भी सब सोच के परेशान हो रहे होते हैं और कह रहे होते हैं कि अगर ये सच में ही गुशन परफेक्शन के लोग हुए तो हमारी ची कंट्री पे तो बहुत ज़्यादा मुसीबत आ जाएगी। और हम वहाँ चिंचैन को देख रहे होते हैं तो वो कहते हैं कि इसकी तो कल्टीवेशन बेस और यहाँ तक कि मेंटल पावर भी बहुत ज़्यादा है और ये डेफिनेटली गुशन परफेक्शन नहीं होगा, और ये सिर्फ उसके सामने लोगों के सामने एक्टिंग कर रहा है कि ये गुशन परफेक्शन का है। तो सोचते हैं कि आखिर इतने पावरफुल लोग आए कहाँ से होंगे। और हम उसके बाद देखते हैं कि वहाँ पे कंपटीशन कंटिन्यू रहती है और वहाँ पे लोग बाग जीतते चले जाते हैं और कुछ हारते चले जाते हैं। इसी के साथ हम देखते हैं कि वहाँ पे हमें पता लगता है कि अब सिर्फ चौबीस लोग बचे रहे हो गए हैं, जिसमें से आठ लोग ची कंट्री के होते हैं। और हम देखते हैं कि जो यंग मास्टर दीशन होते हैं वो बहुत गुस्से में होते हैं इस चीज़ को सुनते हुए। और फिर हम देखते हैं कि और वहाँ पे जो थर्ड टेस्ट होता है वो फिर से स्टार्ट हो जाता है। उसमें अब की बार वहाँ पे जितने भी पोल होते हैं वो सभी आपस में जुड़ जाते हैं। उसके बाद हम देखते हैं कि वहाँ पे जो कंटेस्टेंट होते हैं उन सभी को चुन लिया जाता है, जिसमें वहाँ पे वैंग चिमिन भी होता है। और वहाँ पे चिंचैन उसे बताता है वैंग चिमिन को कि तुम्हारे सामने जो ओपोनेंट है वो कमज़ोर नहीं है, ज़रा संभल के रहना। तो हम वहाँ पे दूसरी ओर देखते हैं कि हुआ तिंदु के सामने वहाँ पे लिनकोंग होता है जो कि उसी के सेक्ट का होता है। तो वो उसे गिव अप करने के लिए कहता है लिनकोंग को, जिस पे वो उसे कहता है लिनकोंग की अभी तक हमें इसका परिणाम पता नहीं है कि हमारी फ़ाइट का क्या होगा, इसलिए अभी भी तुम मुझे एक नहीं कह सकते। और वो उसे कहता है कि मैं तुमसे फ़ाइट करना चाहूँगा, जिसपे वो वहाँ पे जो उसका स्पेयर यानी कि भाला होता है वो उसे मंगा लेता है अपनी पावर से और फिर उस पर अटैक करने के लिए जाता है हुआ हिंदू पे, जिस पे वो आसानी से उसके उस अटैक को रोक देता है। तो वहाँ पे अपना सबसे पावरफुल अटैक करता है जो कि एक तरीके का इंटेंट अटैक होता है, जिस पे वो उसे उस पर अटैक करता है, लेकिन वो उसे भी आसानी से ख़त्म कर देता है हुआ हिंदू। तो वो वहाँ पे लिनकोंग कहता है कि मैं अब भी हार नहीं मानूंगा। तो वहाँ पे अब भी अपना सबसे पावरफुल अटैक करने के लिए जाता है, जिस पे वहाँ पे हुआ हिंदू कहता है कि तुम अब भी नहीं मान रहे, लेकिन ये अटैक मेरे लिए अब भी कुछ नहीं है। तो वो उस पर फिर से अपनी पावर से अटैक करता है और उसके अटैक को आसानी से ख़त्म कर देता है। तो वहाँ पे वो इसी तरीके से और भी अटैक करता है लिनकोंग उस पर, लेकिन वो उस पर उनके कोई भी अटैक का असर नहीं होता वह हिंदू पे। और फिर तभी वो कहता है लिनकोंग की चाहे कुछ भी हो जाए मैं पीछे नहीं हटूंगा। और वो कहता है कि मैं फिर से आ रहा हूँ तुमसे लड़ने के लिए, और फिर से उससे लड़ने के लिए जाता है। और वहाँ पे और वो यातिंदो को बांध देता है अपनी पावर से। और फिर उसे कहता है यातिंदो को कि किसी को भी इतना अंडर एस्टिमेट नहीं करना चाहिए, जिस पे यातिंदो कहता है कि ये तो तुमने मूव अच्छा इस्तेमाल किया है, लेकिन ये भी मुझे हराने के लिए काफ़ी नहीं है। और फिर वो उसके उन मूव को आसानी से उसके उन जालों को तोड़ देता है, जिस पे वो वो हैरान हो जाता है। और फिर वो उसको बहुत तेज़ी से उसके पास जाता है वह और एक पंच में ही उसके भाले को भी तोड़ देता है, जिससे वो उसके अटैक को रोक रहा होता है। और उस पंच से वो बहुत दूर की जाके गिरता है। और उसके बाद हम देखते हैं कि वहाँ पे वह आसानी से जीत जाता है उस मैच को। और हम वहाँ पे देखते हैं कि वहाँ पे दो और मैच चल रहे होते हैं, वहाँ पे जो दूसरा मैच चल रहा होता है वहाँ पे वो आदमी भी आसानी से जीत जाता है। और फिर वहाँ पे हम देखते हैं कि वैंग चिमिन और जो उसका अपोनेंट होता है वो दोनों ही बहुत ज़्यादा जख्मी हो गए होते हैं, क्योंकि दोनों बराबरी की टक्कर ले रहे होते हैं। और उसका अपोनेंट उसे कहता है वैंग चिमिन को कि अब भी हार मान ले, जिस पे वो कहता है कि नहीं। और हम देखते हैं कि वो अपना फिर सबसे पावरफुल अटैक इस्तेमाल करता है उसका अपोनेंट, जिस पे वैंग चिमिन कहता है कि चाहे कुछ भी हो जाए मैं यहाँ हार नहीं सकता, मैंने अपने जीवन में इतने ज़्यादा कष्ट सहे हैं, मुझे चाहे आज कुछ भी हो जाए लेकिन मैं यहाँ से इनहेरिटेंस लेकर ज़रूर जाऊँगा। तो वो अपनी पूरी पावर को लेकर एक अटैक करता है उसके ऊपर और दोनों ही आपस में भिड़ जाते हैं। और वहाँ देखते हैं कि हम दोनों ही एक साथ नीचे आके गिरते हैं, जिसमें लोग बाग सोचते हैं कि इन दोनों में से कौन जीता, दोनों ही नीचे लेट गए हैं। जिसमें हम देखते हैं कि वहाँ पे वैंग चिमिन बहुत हिम्मत करता है और खड़ा हो जाता है और हम देखते हैं कि वैंग चिमिन जीत जाता है इस मैच को। और फिर हम देखते हैं कि वहाँ पे अगला राउंड स्टार्ट होता है, जिसमें फिर से लोग बाग को सिलेक्ट किया जाता है। और हम देखते हैं कि अब की बार प्रिंसेस लिंगशन के सामने एक सीतू आता है, जो कि वी डायनेस्टी का ही होता है और जीनियस में से एक होता है, जहाँ पे वो सभी लोगों के सामने और उनके अपोनेंट्स आ जाते हैं। और हम वहाँ पे देखते हैं कि वहाँ पे चिंचैन कह रहा होता है कि अगर प्रिंसेस के सामने और कोई होता तो एक बार का देखा जाता। और वो कहता है कि अगर ये कंपटीशन करीब एक दो साल बाद होता तो शायद प्रिंसेस लिंगशन इससे जीत जाती, लेकिन अभी तो बहुत ज़्यादा जल्दी है, ये इससे नहीं जीत पाएगी। तो वो कहता है कि अब की बार इस कंपटीशन में सीतू ये गुएशन परफेक्शन का ब्लैक रोब वाला इंसान और वो दोनों, वो इन मैच को जीत जाएँगे। और होता भी ऐसे ही है, वहाँ पे प्रिंसेस लिंगशन भी हार जाती है और वहाँ पे वो सभी लोग आसानी से वो मैच जीत जाते हैं। उसके बाद हम लोग देखते हैं कि वहाँ पे एक आखिरी राउंड स्टार्ट होता है, जहाँ पे वहाँ पे चिनचैन को चुना जाता है और उसके सामने एक और बंदा आता है, जिस पे वो चिनचैन को कहता है कि ओ ये तो तुम हो। और वो कहता है कि मैं भी कितना लक्की हूँ, मेरे सामने एक फाइव किंगडम का बंदा आ गया। और उसे कहता है कि मैं तुझे छोड़ूँगा नहीं, और कहता है कि तुझे सिर्फ तीन मूव में, मैं तुझे सिर्फ तीन मूव में हरा दूँगा। जिस पे चिनचैन कहता है कि ओ देखते हैं तुम्हारे तीन मूव, जिस पे वो वहाँ पे अपनी सबसे पावरफुल ट्रिक इस्तेमाल करता है और कहता है बच्चे तू मुझे अंडर एस्टिमेट कर रहा था, ले अब भुगत इसका परिणाम। और उस पर उनसे अटैक कर देता है, जिस पे चिनचैन भी वहीं खड़ा होता है। और इसी के साथ हमारा एपिसोड भी ख़त्म हो जाता है। Thank you दोस्तों।